ये आज का जो आपका लेंटर है लगभग 15 से 20 साल में 25 साल में डैमेज हो जाता है, लेकिन ये लेंटर सवा सौ साल से आज भी खड़ा हुआ है।
अठारह के आसपास या उसके बाद की जो है ये बनाई हुई है लगभग।
जी।
और पूरी जो ये हवेली है लगभग एक एकड़ के आसपास ही है।
हम्म।
अब इसको डेढ़ सौ वर्ष हो गए, यदि इसका रख रखाव ठीक रखते तो ये 500 साल भी खराब नहीं होती।
जी। आप देख सकते हैं उसी समय की चौखट है, लकड़ी की चौखट है। लकड़ी की चौखट होने के बावजूद भी आज तक इस चौखट पे आपको कहीं भी ऊपर से नीचे तक कहीं दीमक नजर नहीं आएगी।
जो नवाब दुजाना के मुंशी होते थे,
हम्म हम्म। जी।
उन्होंने इस हवेली को बनवाया था।
जी। नमस्कार, आप देख रहे हैं State News Haryana और मैं हूं अमित अमन। अभी मौजूद हैं रेवाड़ी के गांव सादत नगर में, जिसको कि नया गांव के नाम से भी जानते हैं। और ये जहां पे हम मौजूद हैं ये इस गांव की सबसे पुरानी हवेली है और इसका जो डिज़ाइन है वो आप एक बार देखें किस तरीके के जो डिज़ाइन है वो बनाए गए हैं। साथ साथ जो इसके अंदर जो ईंटें लगी हैं ये आज से लगभग सौ सवा सौ साल पुरानी जो हवेली है वो है और इसकी ईंटें आप देख सकते हैं आज तक भी इनके अंदर कोई भी आपको नमी नहीं मिलेगी और ना ही जो आजकल ईंटें भुरभुरा के गिर जाती हैं वो सिस्टम इसमें आपको कहीं भी नज़र नहीं आएगा। बाकायदा आज भी जिस समय पे चूने के अंदर चिनाई हुई होगी वैसी की वैसी आज भी मौजूद हैं। और दूसरी तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं, ये चौखट आप देख सकते हैं उसी समय की चौखट है, लकड़ी की चौखट है। लकड़ी की चौखट होने के बावजूद भी आज तक इस चौखट पे आपको कहीं भी ऊपर से नीचे तक कहीं दीमक नजर नहीं आएगी, जबकि इस गांव के अंदर बहुत भारी दीमक की प्रॉब्लम भी मौजूद है। और इसके बावजूद भी ये जस की तस आज तक खड़ी हुई हवेली की जो चौखट है वो है। और ऐसे ही जो हवेली है वो भी यूं की यूं खड़ी है। अंदर आपको जो और पोर्शन है इसके वो भी हम दिखाएंगे अंदर चल के, और सारी चीज़ें आपको एक बार दूसरी साइड इसके कोर्टयार्ड के अंदर, आंगन के अंदर लेकर के मैं चलता हूं। आप यहाँ देख सकते हैं ये इसका आंगन है। हालांकि आज के दिन आप देख सकते हैं जो हालात हैं वो तो इसके काफ़ी जर्जर हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इतने दिन इसमें कोई भी ना रहने के बावजूद भी आज भी जो हवेली है वो खड़ी हुई है और ईंटें आज भी वैसी की वैसी इसके अंदर मौजूद हैं। अब जो पोर्शन है वो मैं आपको दिखाऊंगा। और सबसे जो बड़ी बात है वो किचन, जो आज की आपकी मॉड्यूलर किचन होती है उस स्टाइल में ही उस समय पे भी ये किचन थी। और ये किचन आप देख सकते हैं, ये किचन का जो पोर्शन है वो आप देखें नीचे इसके अंदर आज भी आपको चूल्हा जो देसी आपका चूल्हा है वो नजर आएगा और ऊपर बनी हुई ये चिमनी भी आपको नजर आएगी। तो अब मैं दूसरी इस साइड आप देखेंगे जो स्लैब बनाई गई थी वो लकड़ी से बनाई गई थी, जिसके ऊपर की जो सामान वगैरह है वो रखा गया होगा किचन का। लेकिन जो सबसे बेहतरीन चीज है वो अब मैं आपको दिखाने वाला हूं। इस साइड एक और जो पोर्शन है वो आप देख सकते हैं, जो इसके दरवाजे हैं वो भी आप देख सकते हैं। आज तक लकड़ी की जो चौखटें हैं वो यूं की यूं हैं, जो दरवाजे हैं वो भी लकड़ी के हैं, लेकिन इनके अंदर भी आपको दीमक जो है वो नजर नहीं आ रही होगी। चूने की जो चिनाई है वो इसके अंदर हुई हुई है। और अब इसके अंदर चलते हैं तो यहाँ भी आपको जो पुराने जमाने की चक्की है वो भी आपको आटा चक्की जो है वो नजर आएगी, जिससे कि घर के अंदर ही लोग जो गेहूं है उसको पीसने का काम करते थे। और अब इसके अंदर की जो सबसे अद्भुत चीज है वो मैं आपको दिखाने वाला हूं। ऊपर आप देखें जो कारीगरी की गई है ये उस जमाने का लेंटर है। जो आज आप लेंटर डालते हैं उससे कई गुना अच्छा है, उससे कई गुना, क्योंकि आज का जो आपका लेंटर है लगभग 15 से 20 साल में, 25 साल में डैमेज हो जाता है, लेकिन ये लेंटर सवा सौ साल से आज भी खड़ा हुआ है। और ऊपर की तरफ आप जब देखेंगे तो इसमें आपको कहीं भी इस छत में आपको गाटर, कड़ी, टुकड़ी कोई भी नजर नहीं आएगा। और यहां सिर्फ पत्थरों से चिनाई कर करके और इसको बनाया गया था। तो कैसी कारीगरी उस समय पे रही होगी, कितनी बेहतरीन चीज बनाई गई। और दूसरी साइड जब मैं देख पा रहा हूं तो जिस समय पे जब हरियाणा के अंदर बिजली आई होगी उस समय के आप ये हालात हैं वो देख सकते हैं। यहां पे बोर्ड है वो लगा होगा और ऊपर की तरफ जो फिटिंग है वो भी आप देख सकते हैं, होल्डर भी देख सकते हैं। और साथ साथ जो उससे भी बड़ी बात है वो आप देखें कि जो लाइट के लिए दीवार के अंदर से फिटिंग हुई हुई है वो आपको यहां पे नजर आएगी। छत के अंदर से जो फिटिंग है वो यहां पे आपको नजर आ रही है। तो छत के अंदर से उस समय पे जो लाइट के लिए ये जो लाइन है वो पिरोई गई थी।
जो नवाब दुजाना के मुंशी होते थे,
हम्म हम्म जी।
उन्होंने इस हवेली को बनवाया था और इसके बाद में छह हवेलियाँ और बनी।
जी। हम्म
उनका पूरा परिवार एक कैंपस के अंदर रहता था,
जी।
क्योंकि उन दिनों राव श्योताज सिंह 24 गांवों के फैसले करते थे और राजस्व एकत्रित करते थे।
हम्म।
उनकी इन 24 गांवों में पूरी हुकूमत चलती थी।
तो जो आप ये स्ट्रक्चर देख पा रहे हैं, स्ट्रक्चर के अंदर मैं आपसे वही बात कर रहा हूं कि जो चौखटे हैं इनमें आप देख लो आज तक भी कोई दीमक नजर नहीं आ रही। बाहर चौखट देखी उसमें भी नहीं थी। और जो ऊपर का लेंटर था उसके बारे में क्या कहेंगे, जो आज तक सौ साल से खड़ा है, सवा सौ साल से यूं का यूं खड़ा है।
जी, ये ईरानी पद्धति पर बना हुआ मकान है।
जी।
इसमें लदाव की छतें हैं और लदाव की छतों में लेंटर की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसमें डाट भरी जाती है और ये डाट पर आधारित छतें हैं जिनकी कोई म्याद नहीं होती।
हम्म। जी। हम्म। हम्म
अब इसको डेढ़ सौ वर्ष हो गए, यदि इसका रख रखाव ठीक रखते तो ये 500 साल भी खराब नहीं होती।
जी। बिल्कुल। कितनी बेहतरीन चीज है, सर ने बताया कि 500 साल भी खराब नहीं हो सकती। लेकिन जो चौखटे हैं सर, मैं उसके बारे में आपसे जानना चाहूंगा।
जी।
आजकल आप देख पा रहे हैं कि आप चौखट लगा लें, लकड़ी की जो लगती है दीमक बहुत जल्दी लग जाती है, लेकिन ये सौ साल से वैसी की वैसी खड़ी है, तो इसमें ऐसा क्या खास होगा?
ये, ये देसी साल है और उन दिनों जो साल मिलता था वो प्योर देसी साल मिलता था।
जी। जी।
आजकल लकड़ी में धोखाधड़ी है।
मतलब हर चीज में मिलावट शुरू होगी।
हाँ मिला, और यही कारण है कि जो प्योर साल है तो इसलिए ये सुरक्षित है।
ये हमारे पूर्वज की जो है उन्होंने बनाई थी, हमारे परदादा की टाइम की बनी हुई है और मेरा खुद का जन्म भी इसी हवेली का ही है।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
तो इसकी दीवारें एक तो बहुत ही लगभग 18 इंची से कोई दीवार कम नहीं है, जो कि बहुत ही ठंडी रहती थी, गर्मी के अंदर, लू के अंदर, कैसे भी इसके अंदर रहते थे।
जी।
और इसकी छत भी बड़े ही अलग आकार की है, कुछ पत्थर की हैं, कुछ लदाव की, जिनको हम घुमावदार बोलते थे, जिसमें सिर्फ चूने का ही चूना भी इस तरह का होता था जिसको हम संदला बोलते थे पहले, जो कि उसको गा के पत्थर से पीस के इस तरह से उसको तैयार करके ये बनाई जाती थी।
जी। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। लेकिन जो छतें वगैरह हैं वो आज भी इतनी मजबूत हैं, और जो चौखटें वगैरह वो भी यूं की यूं हैं जैसी बनाई गई होंगी उस समय पे। दरवाजे सब यूं के यूं, ना किसी पे आज तक दीमक लगी, ना छतों के अंदर कुछ झड़ा आज तक। तो ऐसा क्या था उस समय?
ऐसा था जी, उस समय प्योर लकड़ी थी और ये प्योर लकड़ी श्याल जो बोलते थे, आजकल वो नहीं आता।
जी। हम्म हम्म।
ये श्याल भी पहले प्योर नेपाल से ही जो हमारे गांव के कुछ कारीगर थे वो लेके आते थे और वहाँ जाके हमारे पूर्वज भी नेपाल जाते थे और ये शाल लगाते थे।
हम्म हम्म।
तो इसलिए इनमें दीमक की मात्रा बहुत कम होती, बहुत हार्ड जो है, आज भी इसको हम यूज़ करते हैं, फाड़ते हैं तो बिल्कुल लाल है, बिल्कुल सुर्ख ही।
हम्म। इसके बनाने के पीछे की क्या कहानी, किसने बनाई थी?
ये हमारे जैसे पूर्वजों से पूछा गया हमने अपने, तो उन्होंने बताया कि ये लगभग अठारह सौ तिरसठ के आसपास या उसके बाद की जो है ये बनाई हुई है लगभग।
जी। जी।
और पूरी जो ये हवेली है लगभग एक एकड़ के आसपास ये है।
हम्म
तो इसके अंदर पूरा जो है सारे एक साथ बनाई गई है।
जी। कितने परिवार रहते होंगे उस समय भी इसमें?
इस समय उस समय दो परिवार थे यहाँ,
जी।
मेरे परदादा और एक उनकी बहन के लिए भी साथ साथ ये जो मकान हवेली बनाई गई थी तो वो जो कनीना ब्याही थी उनको फिर यहाँ ले के जो है बसाए गए।
जी। यहाँ की जो सारी छतें हैं वो लगभग इसी स्ट्रक्चर से, इसी तरीके से बनाई गई हैं। सबके अंदर आपको ऐसा ही नजर आएगा और इसी टाइप का जो लेंटर है वो लगा हुआ आपको नजर आएगा, क्योंकि आज के टाइम में आप लेंटर ही बोलते हैं जिसके अंदर आप गाटर टुकड़ी वगैरह नहीं लगा पाते, वो लेंटर ही डलता है। और ये सौ सवा सौ साल से लगभग आज के दिन भी वैसा का वैसा खड़ा हुआ है। तो उस समय पे कैसे कारीगर होते होंगे और कैसी जो दीवारें हैं वो चिनी जाती होंगी, क्योंकि काफी चौड़ी चौड़ी चौदह चौदह इंच की जो दीवारें हैं वो बनाई गई थी और आज तक भी सब कुछ वैसा का वैसा मौजूद है। और अगर ठीक से इसका रख रखाव रखा जाता तो सर ने बताया कि 500 साल और भी ये चीज़ें चल सकती थी। तो कैसी चीज़ें होंगी आप भी नीचे लिख करके बता सकते हैं कि जो पुरानी हमारी पद्धति थी तो उस टाइम के लोग क्या हमसे ज़्यादा वैज्ञानिक थे? आज के टाइम के जो लोग हैं उनसे ज़्यादा वैज्ञानिक वो लोग थे और उनकी चीज़ों में, उनकी कारीगरी में ये चीज़ें झलकती हैं।